हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आज के सेशन में मैं लेके आई हूं class 9th के लिए मोस्ट रिक्वेस्टेड चैप्टर, जो कि है हिस्ट्री का Forest Society and Colonialism. इस चैप्टर में बेटा हम बात करेंगे Forest Society के बारे में, ये तो हमें पता ही है, लेकिन साथ ही साथ बच्चे समझ नहीं पाते colonialism होता क्या है। तो colonialism एक ऐसा टाइम पीरियड है जब हमारे देश पे, हमारी इंडिया पे राज कर रहे थे गोरे लोग, यानी कि ब्रिटिशर्स। तो ब्रिटिश रूल वाले पीरियड को कहा जाता है कॉलोनियल टाइम पीरियड। और इस चैप्टर में हम हमारे फॉरेस्ट के बारे में पढ़ेंगे, कैसे थे हमारे फॉरेस्ट, कैसी थी हमारी Forest Society, कैसी थी कंडीशन फॉरेस्ट से जुड़े हुए लोगों की, कैसे लार्ज स्केल पे डिफॉरेस्टेशन हो रही थी, किस कारण की वजह से हो रही थी, और साथ ही साथ पढ़ेंगे दो केसेस बस्तर और जावा के। इस चैप्टर को ध्यान से सुनना है। रीजन लास्ट में मैंने आपको दिए हैं कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो आपको कमेंट सेक्शन में इसके आंसर्स देने होंगे इस चैप्टर के खत्म होने में। चलिए शुरू करते हैं और जल्दी से खत्म करते हैं इस चैप्टर को, क्योंकि One Shot में हमने ये चैप्टर करना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल क्रिस्प रखेंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको मैं मार्क करवाती रहूंगी, तो जुड़े रहिए और चालू करते हैं हमारा चैप्टर। देखिए पहले तो ये एक घबराने का नहीं है, माइंड मैप है, लेकिन मैं इससे नहीं पढ़ा रही हूँ आपको क्योंकि हिस्ट्री है। ये आपको सिर्फ इसलिए दिया गया है कि एग्जाम से एक रात पहले अगर आप इस चैप्टर को उठा रहे हैं तो इस पीपीटी में आपको ये चीज मिल जाए और आप बस जल्दी से इसको गो थ्रू कर लें, ठीक है। तो फिर भी मैं आपको इससे बस ये बता देती हूँ क्या क्या पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में। तो हम सबसे पहले बात करेंगे डिफॉरेस्टेशन क्यों होती है, क्या होती है। फिर हम बात करेंगे कि कैसे कमर्शियल फॉरेस्ट्री बढ़ने लगी। कमर्शियल फॉरेस्ट्री का मतलब होता है वहां से चीजों को लेना और उसको फिर कमर्शियलाइज करना, बाहर मार्केट में बेचना for the profit maximisation. Then हम फॉरेस्ट में क्या क्या रेबेलियंस हुए, यानी कि लोगों ने कैसे प्रोटेस्ट किया ब्रिटिशर्स के अन्याय के प्रति। Then हम बात करेंगे बस्तर के बारे में और फिर हम बात करेंगे जावा के बारे में, और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर हो जाएगा खत्म और फिर हम करेंगे इसके एमसीक्यूज, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं पहले तो फॉरेस्ट के बेनिफिट्स। देखिए बेटा, अगर टीचर बहुत मेहरबान हुआ तो आपके पेपर में एक सवाल आ जाएगा, what are the benefits of forest. तो ये आप बना के भी लिख सकते हैं कि फॉरेस्ट हमें लाइवलीहुड प्रोवाइड करता है, वुड प्रोवाइड करता है, मेडिसिन बनते हैं, फर्नीचर बनते हैं, एयर को यानी कि ऑक्सीजन मिलती है, एनवायरमेंटल बैलेंस बना के रखता है। तो ये सारे पॉइंटर्स आप बेनिफिट्स ऑफ फॉरेस्ट में डाल सकते हैं। और यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है कि जितनी भी चीजें हैं, पेपर, टेबल, चेयर्स, बहुत सारी और चीजें हमें क्या देते हैं, फॉरेस्ट प्रोवाइड करते हैं। ऑल्सो आपको पता है ना कि फॉरेस्ट में जो ट्रीज, श्रब्स, हर्ब्स उगते हैं उन्हें हमारी नीड नहीं होती, यानी कि ह्यूमन बींग्स की नीड नहीं होती, वो नेचुरली ग्रो करते हैं। ये हमने नेचुरल वेजिटेशन चैप्टर में भी पढ़ा है। ठीक है बेटा, इन द अमेज़न फॉरेस्ट और in the Western Ghats it is possible to find as many as 500 different species in one forest patch. तो एक ही फॉरेस्ट के पैच में, एक ही फॉरेस्ट के टुकड़े में हमें बहुत सारे variety of trees, plants, herbs, shrubs पाए जाते हैं, मिलते हैं। ठीक है, क्योंकि फॉरेस्ट एक डाइवर्स एरिया है, uh, in point of view of animal and plant species, that is flora and fauna species. Now what is deforestation? तो फॉरेस्ट्रेशन तो हमें पता है। अब डिफॉरेस्टेशन मतलब पेड़ों का कटना, पेड़ों को काटना। लार्ज स्केल डिफॉरेस्टेशन हुई जब गोरे हमारे देश में आए। चलो गोरे नहीं आए, अभी हम वैसे ही बात कर लेते हैं कि डिफॉरेस्टेशन और एफॉरेस्टेशन ये दो टर्म्स होती हैं। एफॉरेस्टेशन का मतलब होता है पेड़ों को लगाना और डिफॉरेस्टेशन का मतलब होता है पेड़ों को उखाड़ना for various needs. For example, हमारे देश की पॉपुलेशन बहुत बढ़ती चली जा रही है, तो we need homes to live, we need buildings, तो उसके लिए फॉरेस्ट को हटाया जाता है, पेड़ों को काटा जाता है। नॉट जस्ट फॉरेस्ट, पेड़ों को काटना इज डिफॉरेस्टेशन। फॉरेस्ट में ट्रीज होते हैं, लेकिन वैसे रोड साइड भी ट्रीज होते हैं और जहाँ पे कुछ भी नहीं है वहां पे भी ट्रीज होते हैं, प्लांट्स हो गए होते हैं, तो उनको काटने को हम बोलते हैं डिफॉरेस्टेशन। तो ह्यूमन बींग्स की नीड्स की वजह से, फैक्ट्रीज लगानी है इसकी नीड्स की वजह से, राइट, मॉल बनाना है या कॉम्प्लेक्स बनाना है या मार्केट बनानी है, तो हम क्या करते हैं, डिफॉरेस्टेशन करते हैं। वुड की नीड के लिए हम डिफॉरेस्टेशन करते हैं। अभी आप पढ़ेंगे रेलवे जब एक्सपैंड होना शुरू हुई तो उसके स्लीपर्स बनते थे, वो स्लीपर्स ऐसे लकड़ियों से लगाए जाते थे ताकि बैलेंस रहे ट्रेन, तो इसकी वजह से भी वुड बहुत ज्यादा डिफॉरेस्टेशन होने लगी, यानी कि वुड की रिक्वायरमेंट बहुत बढ़ गई थी। चलिए, तो the disappearance of forest और destruction of forest by humans for various reasons is referred to as deforestation. A lot of diversity from forests is rapidly disappearing between 1700 and 1995. A vast area has been cleared for industrial uses, cultivation, pastures and fuel wood. ठीक है, तो ये सारे कारणों की वजह से भी क्या करते हैं हम, डिफॉरेस्टेशन करते हैं। तो आइए बात करते हैं causes of large scale deforestation during colonial period. अब कॉलोनियल पीरियड मैंने क्या बताया आपको, ब्रिटिश रूल, यहां लिख देते हैं ताकि आपको याद आ जाए जब आप रिवाइज भी कर रहे हो। तो कॉलोनियल का मतलब होता है वो टाइम पीरियड जब गोरे लोग हमारे देश पे आए हुए थे। चलिए, expansion of cultivation for food grains. देखिए फूड ग्रेन्स को बढ़ाना था क्योंकि हमारे देश में मेहमान आए हुए थे, उनके खाने की पूर्ति भी करनी थी, तो फूड ग्रेन्स कल्टीवेशन को बढ़ाना है तो हमें फॉरेस्ट एरिया को काटना पड़ेगा। Make way for tea, coffee and rubber plantations. Large scale पे प्लांटेशंस करनी है तो छोटे छोटे फॉरेस्ट को काटना पड़ेगा। प्लांटेशंस का मतलब होता है जब आप एक सिंगल फील्ड पे लार्ज स्केल में क्या करते हो, खेती करते हो।
To enhance the state revenue by converting forest land into agriculture land. तो क्या करना, फॉरेस्ट लैंड को एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमें टेक्सटाइल्स भी बढ़ाने हैं, वो एक्सपोर्ट करेंगे और काफी पैसा कमा के लाएंगे। The spread of railways, railways का बढ़ना, मैंने बताया रेलवेज में क्या चाहिए होते हैं, स्लीपर्स चाहिए होते हैं। एंड इंपीरियल शिप बिल्डिंग, क्योंकि शिप बनाने में भी वुड का इस्तेमाल होता था, क्योंकि इन्होंने वाटर ट्रांसपोर्ट को भी यूज करना शुरू किया फॉर एक्सपोर्ट्स पर्पस, और एक्सपोर्टिंग पर्पस के लिए उन्हें शिप बिल्ड करनी पड़ती थी और उसके लिए भी क्या चाहिए होती थी, वुड, और इसीलिए की जाती थी डिफॉरेस्टेशन। तो क्या कारण है डिफॉरेस्टेशन के? ये सारे कारण है। नंबर वन हो गया कल्टीवेशन बढ़ाना, नंबर टू हो गया प्लांटेशन को इंप्रूव करना, नंबर थ्री हो गया रेवेन्यू बढ़ाने के लिए एग्रीकल्चर को बढ़ाना, नंबर फोर हो गया रेलवे का बनना, और नंबर फाइव हो गया शिप बिल्डिंग। अब अगर आपको ये पांच नंबर में आ जाए तो आप इसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा, तीन नंबर में आ जाए तो बस ये स्टेट कर दीजिएगा पॉइंट्स, पूरे नंबर मिलेंगे आपको। अब डिफॉरेस्टेशन क्यों, डिसअपियरेंस जो है फॉरेस्ट की वो डिफॉरेस्टेशन है, हमने पढ़ लिया। The process of cutting trees on a large scale began many centuries ago. Under the rule of the British colonial rule, it became more systematic. तो डिफॉरेस्टेशन तो पहले से होती थी, लोग करते थे अपनी लाइवलीहुड के लिए, लेकिन अब ज्यादा बढ़ने लग गई जब ब्रिटिश रूल हमारे देश में आ गया। Let us see some of the causes of deforestation in India under colonial rule. तो सबसे पहला क्या था कि कल्टीवेशन को बढ़ाना। ये देखो विद एक्सप्लेनेशन आ गया, वो सारे पॉइंटर्स विद एक्सप्लेनेशन आ गए हैं कि आपको क्या करना है, कल्टीवेशन के लिए बढ़ाना है। ब्रिटिश ने इनकरेज किया कि क्या करो आप, कमर्शियल क्रॉप्स उगाओ। कमर्शियल क्रॉप्स का मतलब होता है ऐसी क्रॉप्स जिसको आप मार्केट में जब बेचने जाओगे तो आपको होगा प्रॉफिट, और दुनिया प्रॉफिट के ऊपर ही मरती है, ठीक है। Crops like jute, sugar, wheat, cotton as demands, these crops increases in Europe where raw material require होता था इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के लिए, और इंडिया से ही वो रॉ मटेरियल जाता था, तो इसीलिए इंडिया में एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन करने की नीड हो गई थी। Secondly, the colonial state thought that forest जो है वो आपके लिए अनप्रोडक्टिव है, वो कुछ भी आपको प्रोवाइड नहीं कर रहे, उल्टा डर दे रहे हैं, वाइल्ड एनिमल्स वहां पाए जाते हैं तो आपको खतरा है, तो इसीलिए आप इसको खत्म करो। तो लोगों को दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो बहलाने फुसलाने लगे, ठीक है। Then wood to make English ships. अब देखो ये क्या बनाई जाती थी, शिप्स बनाई जाती थी, मैंने आपको बताया ना। तो by these, by the early nineteen century oak forest, यहाँ पे ओक की वुड लगती थी, in England was disappearing. England में ओक और टिम्बर की आ रही थी कमी, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने किया इंडिया को सर्वे, और इंडिया को सर्वे करने पे पता चला यहाँ पे तो बहुत सारे ट्रीज पाए जाते हैं टिम्बर के और ओक के। तो उन्होंने कहा चलो भाई इंडिया की तरफ चलो और काटना शुरू हो जाओ वहां के ओक और टिम्बर को, और यहाँ पे एक्सपोर्ट करना शुरू हो जाओ, क्योंकि हमें बनानी है हमारी शिप्स। सर पार्टी को भेजा इंडिया में, वही सारी बात लिखी हुई है, और एक्सपोर्ट करा जाने लगा यहां से टिम्बर और ओक। Clear, sorted.
<coughs> Now third is <coughs> sleepers, ठीक है। रेलवेज बढ़ने लगी 1850 से, जिससे न्यू डिमांड आई किसकी? टू रन द लोकोमोटिव्स, इनको चलाने के लिए wood was needed as fuel and to lay railway line sleepers were essential to hold the tracks together. तो इनको जोड़े रखने के लिए स्लीपर्स बनाए जाने लगे। Sleepers, wooden planks laid across the railway tracks, they hold the tracks in position. The contractors appointed by the British government began cutting trees indiscriminately. और भारी तादाद में क्या होने लगा? ट्रीज कटे जाने लगे, क्योंकि वहां से वुड लेके क्या बनाई जाती थी? स्लीपर्स। और ब्रिटिशर्स को ट्रेन्स उस टाइम बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड थी फॉर एक्सपोर्टिंग पर्पसेस, चाहे स्टेट टू स्टेट ही हो। उन्होंने ही ट्रेन रेलवे की एक्सपेंशन की थी इंडिया में, और इंडिया का पैसा, इंडिया का वुड सब कुछ लगा दिया उसके अंदर। चलिए next is fourth point is plantations. तो मैंने आपको बताया कि लार्ज स्केल पे क्या करना है, हमें प्लांटेशन करनी है, चाहे वो टी की हो, कॉफी की हो, रबड़ की हो, लार्ज स्केल पे करनी है ताकि चीप रेट्स हो जाए। अगर आप एक प्रोडक्ट को बहुत हैवी क्वांटिटी में बनाते हो तो क्या होता है, वो चीज सस्ती हो जाती है। आप जब उसको बल्क में खरीदते हो या बल्क में बनाते हो तो बस प्लांटेशन करो, लार्ज फील्ड पे एक ही क्रॉप उगाओ और पैसा कमाओ, ये उनका कहना था। चीप रेट्स हो जाएंगे तो आपको प्रॉफिट ज्यादा होगा। फॉरेस्ट मैनेजमेंट, अब हम बात करते हैं फॉरेस्ट मैनेजमेंट की। A system of cutting trees controlled by the forest department in which old trees are cut and new ones planted in straight lines for British Railway and Navy. तो क्या किया जाने लगा? किया जाने लगा ऐसा कि इंडिया के स्पीशीज में आने लगी कमी, क्योंकि इनको जो चीज रिक्वायर्ड थी यानी कि टिम्बर, ओक, वैल्यूएबल ट्रीज जो रिक्वायर्ड थे, इन्होंने उन्हीं को प्लांट करना शुरू कर दिया और जो भी इनके काम के नहीं थे, इनके मतलब ब्रिटिशर्स के काम के नहीं थे, उनको इन्होंने काटना शुरू कर दिया। First inspector general of forest, देखिए प्लीज घबराना नहीं है, मैंने यहां दारू का गिलास लगाया है, दारू का ग्लास लगाया है मैंने, माहौल मत बना लेना, मूड मत बना लेना। आ, लेकिन कहने की बात यह है कि ये जो इंस्पेक्टर पहले लाए गए, इनका नाम था डाइट्रिच ब्रांड्रिस। और बचपन में ना हमारे इंडिया में भी क्या होता है, जब बच्चों को बहुत ठंड लग जाती है तो ब्रांडी नाम की एक दवाई आती है, कह लो दवाई कह लो, लेकिन उसमें थोड़ा सा मेरे को ऐसा सुना है कि अल्कोहल भी होता है, तो ब्रांडिस एक काइंड ऑफ दारू ही होती है, नॉट ब्रांडिस नहीं, ब्रांडी। तो वो बच्चों को पिलाई जाती है जब उनको बहुत ज्यादा ठंड लग जाती है। डीडीएलजे में भी अगर आपने देखा हो ना, तो वहां पे वो आ, वो कौन सा गाना है, ठंड में ये कर रहे होते हैं शाहरुख खान और काजोल, तो वहां पे भी वो ब्रांडी पी रही होती है, बहुत ठंड लगती है जब, जरा सा झूम लूं मैं गाना है ना, तो वहां पे भी वो ब्रांडी पी रही होती है। तो ब्रांड्रिस इनका नाम है, तो आपको बस याद रहे, क्योंकि दारू से बच्चे बहुत कनेक्ट कर लेते हैं आजकल, बड़े नशीले बच्चे हैं आजकल के, तो आपको याद रहेगा इनका नाम डाइट्रिच ब्रांड्रिस, डाइट रिच, डाइट रिच, वाह, अब तो भूल नहीं सकते आप, खाने में रिच, ब्रांड्रिस, वाह। चलिए, तो क्या हुआ, the British were worried that the use of forest by local people जो है And the reckless felling of trees by traders would destroy the forest. इनका कहा जाने, देखो बेटा ऐसा नहीं है कि हमें बहुत रिक्वायरमेंट है तो फॉरेस्ट को बिल्कुल काट दो, नहीं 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 नहीं। इकोलॉजिकल बैलेंस मेंटेन करने के लिए वी नीड फॉरेस्ट। आपको पता है पूरे देश में 33% होने चाहिए फॉरेस्ट, जो आज के टाइम पे भी नहीं है, बहुत कम है, लेकिन होने चाहिए। तो अब क्या कहा जा रहा है इसके अंदर कि डर गए थे ब्रिटिशर्स भी कि हाँ यार ये तो एक तो हम लोग कर रहे हैं यूज, चलो हमारा यूज करना तो माफ है, लेकिन यार ये लोकल पीपल भी बहुत यूज कर रहे हैं, तो क्या किया जाए। तो बुलाया गया पहला German expert Dietrich Brandis for advice and made him the first, who was the first inspector general of forest in India, Dietrich Brandis. Okay, तो ये वन मार्कर में मैं पूछ सकती हूँ, हिंट दे रही हूँ, ठीक है। तो पहला इंस्पेक्टर बना जो फॉरेस्ट जनरल का वो थे डाइट्रिच ब्रांड्रिस जी। साइंटिफिक फॉरेस्ट्री की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर में एक्सप्लेन करना आ सकता है कि एक्सप्लेन साइंटिफिक फॉरेस्ट्री, थ्री मार्क्स में आ सकता है। तो ब्रांड्रिस ने क्या किया, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस 1864, बेटा इसी चैनल पे Forest Society एंड Colonialism की इंपॉर्टेंट डेट्स की एक वीडियो बनी हुई है अंडर टेन मिनट्स, एंड उसमें ट्रिक भी बताई है कि कैसे आप इन डेट्स को कर सकते हैं याद। मेरी पर्सनल एक्सपीरियंस से मैंने बताया है। तो the Brandreth set up the Indian Forest Service in 1864. The Imperial Forest Research Institute was set up at Dehradun in 1906. The system they thought was called scientific forestry. तो इन्होंने क्या किया, बहुत सारे लोग including ecologist feel that this system not scientific at all, क्योंकि in scientific forestry natural forest which had lost its different types of trees were cut down, in their place of tree was planted in straight rows. तो बात यही थी साइंटिफिक फॉरेस्ट्री में, जैसे मैंने आपको बताया, व्हाट दे डिड वाज इन्होंने जो भी, uh, यू नो अनरिक्वायर्ड ट्रीज थे उनको काट दिया, और जो रिक्वायर्ड ट्रीज थे उनको इन्होंने स्ट्रेट लाइंस में प्लांट करना शुरू कर दिया ऑन अ लार्ज स्केल। तो this was the plan of Dietrich Brandis to do scientific forestry, और कोई साइंटिफिक नहीं था इसके अंदर। द फॉरेस्ट एक्ट, अब 1878 में आया फॉरेस्ट एक्ट, इसने फॉरेस्ट को डिवाइड कर दिया तीन भागों में। तीन भाग कौन से, रिजर्व, प्रोटेक्टेड एंड विलेज। ये आपको पता होना चाहिए, बहुत ही आसान पेपर बनेगा तो तीन टाइप्स पूछ लेंगे आप लोगों से कि कौन कौन से तीन टाइप्स के पाए जाते हैं फॉरेस्ट। चलिए, the best forest were called reserved forest. देखिए नाम से बता देती हूं, रिजर्व मतलब इनको बचा के रखा। ओ, तुम लोग गलत पढ़ लोगे ना, बचा के, फिर तुम बोलोगे बच्चा क्यों लिख दिया मैम ने, है ना भाई।
तो क्या किया इन्होंने, रिजर्व फॉरेस्ट को बचा के रखा, किसके लिए? सिर्फ ब्रिटिशर्स के लिए। प्रोटेक्टेड में इनने कुछ परसेंटेज ओपन कर दी, लाइक आप रीजन बताओ, you can cut, you can use this, you can use this area stating the valid reason. Okay, तो आप यूज कर सकते हो लेकिन वैलिड रीजन के साथ। Village forest open to all, तो ये तीन उन्होंने करी है। तो मोस्ट, uh, बेस्ट फॉरेस्ट जो थे वो रिजर्व थे। Villagers could not take anything from these forest even for their own use, for house building और fuel they could take wood from protected और विलेज फॉरेस्ट। तो जैसे मैंने आपको बताया प्रोटेक्टेड में आप रीजन बता दीजिए और विलेज में तो आप ले सकते हैं। नाउ फॉरेस्ट लॉ का इंपैक्ट क्या हुआ? लोग जो थे उनको वुड चुराना, चुराने के लिए मजबूर हो गए वो from the forest, and if they were caught, अगर पकड़े जाते थे तो उनको बहुत मारा जाता था। It was common for police constables and forest guards to harass people, उनको हरास करना, एक्सप्लॉइट करना, खाना लेना बदले में, अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो ठीक है तुम हमें यू नो एंटरटेन करो, etcetera etcetera. Women who collected fuel wood were specially worried for their safety, उनको डर लगता था, वो लोग उनको परेशान करते थे, औरतों को जो फ्यूल वुड इकट्ठा करने जाती थी उनको छेड़ते थे, तो ये सारी चीजों से वो बहुत परेशान भी थी, तो इसका फायदा उठाया जाता था। फॉरेस्ट लॉ का इंपैक्ट क्या पड़ा? After the implementation of act almost all, uh, everyday practices of native become illegal. आपको पता है क्या क्या हो गया? कटिंग वुड इलीगल, चाहे वो houses, hunting, fishing, grazing, collecting honey, collecting fruits, roots, collection of mahua and forest products जो थी वो इलीगल कर दी गई, बहुत रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया और अब फॉरेस्ट वाले बौखलाएंगे। They were forced to work instead in factories, mines and plantations under the government supervision. बहुत सारे pastoralist और nomadic communities like the Koravas, Karachas, Yeruka of the Madras Presidency lost their livelihoods. Some of them began to be called criminal tribes. तो जबरदस्ती इनको क्या किया जाता था, इनको रखा जाता था, कहा जाता था कि तुम लोग ये फॉरेस्ट वॉरेस्ट छोड़ो, ये सब काम छोड़ो, तुम माइंस में लग जाओ, तुम, अ, प्लांटेशंस में लग जाओ, तुम फैक्ट्रीज में लग जाओ, तुम ये सब छोड़ दो जबरदस्ती, क्योंकि इनको इतना ज्यादा रिस्ट्रिक्ट कर दिया था सारी एक्टिविटीज को जिससे कमाते थे उनको रिस्ट्रिक्ट कर दिया था, जिससे इनको आती थी problem. How were the lives of people affected? तो villagers wanted forest with a mixture of species to satisfy different need. अब यहाँ पे ब्रिटिशर्स तो अपना सोच रहे थे, लेकिन इनको तो फ्यूल भी चाहिए, वुड भी चाहिए, खाने के लिए भी चाहिए, वहां से फूड फॉर एनिमल्स भी चाहिए, लीव्स भी चाहिए। Forest department wanted the trees which were Used for building ships and railways. तो यहाँ पे आ गए क्लैशेस। जो लोकल uh, पीपल है they wanted every kind of species, but जो ब्रिटिशर्स है उनको सिर्फ चाहिए वही वुड जो उनका टिम्बर, uh, उनके स्लीपर्स बना दे और उनके शिप बिल्डिंग कर दे। The Forest Act meant severe hardship for villages across the country. After the act, all their everyday practice, जैसे कि कटिंग वुड वगैरह वगैरह वगैरह, इलीगल बना दी गई। लोग जो थे अब उनको काम करने के लिए मजबूर किया जाता था, चोरी करने के लिए मजबूर किया जाता था। Shifting cultivation, shifting cultivation is a process, ये आप क्लास टेंथ में भी पढ़ोगे एग्रीकल्चर चैप्टर में। शिफ्टिंग कल्टीवेशन में क्या किया जाता है, आप एक खेती पे अगर, सॉरी, एक लैंड पे अगर आप खेती कर रहे हो और उसकी जो उपजाऊपन है वो खत्म हो रहा है, तो आप उस लैंड को छोड़ दोगे, उसमें जितनी भी वीड्स बचेगी उस पर आग लगा दोगे और उसको मतलब स्लैश एंड बर्न कर दोगे, छोड़ दोगे उसको, वो अपने आप उसमें न्यूट्रिएंट्स गेन करेगी। लेकिन आपको इसमें आंसर में सिर्फ यही लिखना है कि आपने उसको छोड़ दिया और आप कहीं और जाके खेती करने लगे। That is shifting cultivation. Shift करके कल्टीवेशन करना, उसको छोड़ देना, वो अपने आप रीगेन करेगी अपने न्यूट्रिएंट्स को। तो one of the major impacts of European colonialism was the practice of shifting cultivation और स्विडन एग्रीकल्चर, इसका दूसरा नाम था। In shifting cultivation parts of forest are cut and burnt in rotation, slash and burn कहा जाता है इसको। लिखा नहीं होगा आपकी क्लास नाइन्थ में, टेंथ में है। स्लैश एंड बर्न, छोड़ दो और जला दो। Seeds are sown in the ashes after the first monsoon rains and the crop is harvested by October November. In plots of agriculture को cultivation को for a couple of years और फिर इनको fallow छोड़ दिया था। Fallow मतलब बंजर, छोड़ दिया जाता था बारह से अठारह सालों के लिए, एंड तब तक वहां पे क्या हो जाते थे, वापस से फॉरेस्ट उगने लग जाते थे। तो कहने की बात यह है, एक ऐसा देखो दोबारा समझाती हूँ, कंफ्यूज नहीं होना। कहने की बात यह है, एक आप लैंड पे खेती कर रहे हो, आपने क्या किया, फॉरेस्ट है सपोज, वहां पे आपने उसको कट कर दिया, अब वहां पे जो बचे कुछ वीड्स है उसमें आपने आग लगा दी, जल गए। अब उनकी एशेज में आपने सीड्स सो कर दिए, जब मानसून आई, पानी आया, आपने सीड्स सो कर दिए, उसमें प्लांटेशन हो गई, और फिर दोबारा से आपने इसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन के लिए हटाया और वहां पे वापस छोड़ दिया उसको बारह से अठारह सालों के लिए, वहां पे अपने आप फॉरेस्ट एरिया दोबारा से उग गया। इससे क्या होगा, वैल्यूएबल न्यूट्रिशन वाले क्रॉप्स आपके उगने शुरू हो जाएंगे। European foresters regarded this practice as harmful for the forest and decided to ban shifting cultivation. इनको लगा कि अगर हम ये स्लैश एंड बर्न करेंगे तो क्या होगा, एक तो एनवायरनमेंट में बहुत ज्यादा आ जाएगा पॉल्यूशन, ठीक है, बहुत ज्यादा गैस, ये जो यार क्या क्या निकालेंगे गंदी गंदी गैसेस, जब आप जलाओगे पेड़ पत्तों को बहुत ज्यादा गैसेस निकलती हैं, तो एक तो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएगा और हो सकता है गलती से भी आग हमारे वैल्यूएबल टिम्बर तक पहुंच गई तो हमारा टिम्बर तो बर्बाद हो जाएगा। तो इन्होंने इसीलिए बैन कर दिया शिफ्टिंग कल्टीवेशन को, और इससे भी लोगों को बहुत हुआ नुकसान। आपको पता है पंजाब में आज भी शिफ्टिंग कल्टीवेशन होती है, ऑल दो इलीगल है लेकिन वो होती है। दिवाली के टाइम पे जो पॉल्यूशन बढ़ता है ना, ये लोग शिफ्टिंग कल्टीवेशन कर रहे होते हैं, स्लैश एंड बर्न कर रहे होते हैं ये लोग।
Who could hunt? अब कौन हंटिंग कर सकता था? While the forest laws deprived people of their customary rights to hunt, hunting of big animals became a sport. लोग पता एंजॉय करने लगे वाइल्ड एनिमल्स को मारना। The British saw large animals as signs of wild, primitive and savage society. ने कहा यार वाइल्ड एनिमल्स से तो डर लगता है, ये तो हमें खा खू सकते हैं, तो क्यों ना इनको मारना शुरू कर दें, हंट करें, इससे हमारी इंजॉयमेंट भी हो जाएगी और वाइल्ड एनिमल्स मर भी जाएँगे। They believed that by killing dangerous animals, the British would civilize India. इससे इंडिया बहुत सेफ हो जाएगी। ओवर 80,000 टाइगर्स, 1.5 लाख लेपर्ड्स, 2 लाख वूल्स, इनको मारा गया और इनमें रिवॉर्ड भी रखे गए 1875 से 1925 के पीरियड में। अब British administrator George Yule killed 400 initial certain areas of forest were reserved for hunting. George Yule ने तो 400 टाइगर्स अकेले मारे। रिकॉर्ड्स बनाए यार इन लोगों ने, हमारे देश में हमारे फ्लॉना को मार मार के रिकॉर्ड्स बनाए हैं इन लोगों ने। चलिए, rebellion in the forest. In many parts of India and across the world forest communities. अब यहाँ पे हम बात करेंगे बस्तर के बारे में और बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना आप लोगों को, कान खड़े कर लीजिए अपने। In many parts of India and across the world, forest communities rebelled against changes that were being implemented or imposed on the people. अब क्या था, फॉरेस्ट लॉज बन रहे थे, अब रेबेलियन होगा। We will now discuss the detail one such rebellion जो हुआ बस्तर में 1910 में। और बस्तर कहाँ है? छत्तीसगढ़ के पास। ये रहा बस्तर, बस्तर बिस्तर नहीं बस्तर। चलिए बस्तर के लोगों की बात करते हैं। बस्तर जो है वो लोकेटेड है सदर्न मोस्ट पार्ट। देखो बस्तर पे नोट लिखना आया था तो ये रहा नोट। सदर्न मोस्ट पार्ट में है छत्तीसगढ़ में, बॉर्डर्स है आंध्र प्रदेश, ओडिशा और महाराष्ट्र से जुड़ते हुए। देखो आपको मैं एक टिप दूं, आप मुझे बताओ इस पीपीटी पे, इस स्लाइड पे आपका ध्यान कहाँ जा रहा है? सिर्फ पीले शब्दों पे ना, मेरा भी। क्यों? क्योंकि वो हाईलाइटेड है। तो एग्जाम में आपको अपने आंसर्स में हाईलाइटिंग जरूर करनी है और पॉइंटर्स में ही लिखना है। पैराग्राफ में कुछ लिखा तो मुक्का आएगा तुम्हारे मुंह पे अपने टीचर के द्वारा। टेंथ में तो ये चीज बहुत रिस्ट्रिक्टेड है, पैराग्राफ में नहीं लिखना है। चलिए, a number of different communities Bastar में रहती थी, जैसे कि मारिया, मुरिया, गोंज, ध्रुवास, भारतास, हलबास। भाई कम्युनिटीज के नाम है। The people of Bastar believe that each village was given its land. Bastar ने कहा हमें जमीन, हमारी धरती हमें हमारे भगवान ने दी है, नेचर ने दी है, तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम अपनी धरती को बचा के रखें। Each village knew its boundary and looked after the nature resources and also protect their forest by engaging watchmen. तो इन्होंने क्या किया, अपने ही लोगों को गार्ड्स बना दिया और उसको प्रोटेक्ट करने लगे। किसको? फॉरेस्ट एरिया को। The fears of the people. अब डर क्या था? When the colonial government proposed to reserve two third of the forest, जो फॉरेस्ट एक्ट में हुआ था 1905 में, फॉरेस्ट एक्ट पहले आया, 1905 की बात कर रहे हैं, and soft shifting cultivation Hunting and collection of forest produce, the people of Bastar were worried कि यार इन लोगों ने तो बहुत कुछ कर दिया, फॉरेस्ट एक्ट में चेंजेस लेके आ गए 1905 में और इतना कुछ रिस्ट्रिक्ट कर दिया, अब हम कहाँ से अपनी लाइवलीहुड कमाएंगे, कहीं ये लोग हमारे पास ना आ जाए, हम लोग तो फॉरेस्ट को रिजर्व कर रहे हैं और हमें जेल वेल में ना डाल दें। People began to gather and discuss these issues. The initiative was taken by the Dhruvas of Kanger forest. इन्होंने कहा हम लीडर बनेंगे, हम देखते हैं क्या होता है। Although there was no single leader, बहुत सारे लोगों ने गुंडाधुर, क्या नाम, Gundadhur, as an important figure in the movement, इन्होंने इसी को अपना लीडर समझ लिया। People of the other villages were also invited to join the rebellion. The rebellion was crushed by the Britishers. तो ब्रिटिशर्स ने इस पे डाला दबाव, धक्का कि क्या कर रहे हो, हमारे खिलाफ चलोगे। How did the rebellion started? Initiative तो लिया गया ध्रुवास के द्वारा, गुंडाधुर लीडर बन गए। Rebel against Britishers, every village contributed something to the rebellion expenses. कुछ कुछ इन्होंने पैसों की भी मदद करी। Finally there was an outbreak, bazaars were looted, officials के हाउसेस, ट्रेडर के houses, schools, police stations were burnt and robbed. Granaries को चुराया गया। William Ward's observation, from all the directions came streaming into Jagdalpur, police, merchants, forest, peons, school masters and immigrants. तो उन्होंने कहा हर तरफ से ये फॉरेस्ट के लोग तो आ रहे हैं और हम पे कब्जा कर रहे हैं। तो क्या ब्रिटिशर्स ये सुनकर चुप रहने वाली थी? क्या ब्रिटिशर्स इतने शरीफ थे? नहीं। सप्रेशन आया ब्रिटिशर्स के द्वारा। British sent troops to suppress the rebellion. गुच्छे भेज दिए लोगों के कि दबाओ इस रेबेलियन को। British surrounded their camps and fired upon them. Punish किया गया उनको जिन्होंने भी पार्टिसिपेट किया रेबेलियन में। बहुत सारे विलेजेस को खाली कर दिया गया, लोगों को भगा दिया गया और within the month February to May British ने दोबारा से कंट्रोल रीगेन कर दिया। क्या ये एक फेलियर था? नहीं, this was not a complete failure, क्योंकि इनकी डिमांड्स में आए थे इंप्रूवमेंट्स। क्या रेबेलियन एक विक्ट्री था? कैसे? ब्रिटिशर्स ने गुंडाधुर को कैप्चर नहीं कर पाया। रिजर्वेशन जो थी वो टेम्परेरीली सस्पेंड कर दी गई, वो टू थर्ड वाली सस्पेंड कर दी गई एंड वाज रिड्यूस टू रफली हाफ ऑफ द प्लान्ड, यानी कि जितनी उनने की गई थी उसकी भी आधी कर दी गई 1910 में। 1905 में कहा टू थर्ड एरिया रिजर्व्ड है, आधा कर दिया गया, समझ गए, वन थर्ड कर दिया गया। Now struggle of the people of Bastar does not end there. The practice of keeping people out of the forest and reserving them from industrial use continued after independence also. लेकिन ये चीजें तो चलती गई।
इन पे कब्जा रहा, लोगों ने इतना मतलब इतना ओपन अप नहीं हो गए, फिर भी इनके लिए रेबेलियन एक, एक पता है लोगों को ना इससे उम्मीद मिली कि हाँ ब्रिटिशर्स के खिलाफ भी हम लोग क्या कर सकते हैं, प्रोटेस्ट कर सकते हैं। माना उन्होंने वापस से रीगेन कर लिया पावर, लेकिन कुछ फायदे तो हुए, जो ये चाहते थे वो तो हुए। तो कुछ नहीं है ब्रिटिश, ये बस्तर का केस बहुत ही आसान है, कहाँ पाया जाता है, कब हुआ, क्या हुआ, ये तीन बातें आपको याद करनी, as simple as that. Now let's move forward to our, our maybe last topic. Java का केस शुरू हो गया है। नाउ जावा इंडिया में नहीं है, इंडोनेशिया में है। Let us now go to the another part of Asia, Indonesia, and see what was happened there over the same period. Java in Indonesia is where the Dutch, जैसे हमारे देश में ब्रिटिशर्स थे वैसे ही इंडोनेशिया में जावा के ऊपर डच लोग थे। The Dutch are the people who lived in the Netherlands. Like the British, they wanted timber for, from Java to build ships and sleepers. So same to same, Java में भी टिम्बर बहुत ज्यादा पाया जाता था और डचीज को चाहिए था टिम्बर शिप बिल्डिंग के लिए और स्लीपर्स बनाने के लिए ही। तो सिमिलर सा ही केस है। There were many communities in Java living in the mountains and practicing shifting cultivation. अब क्या हुआ, वुड कटर्स ऑफ जावा के ऊपर नोट लिखना आ सकता है, इंपॉर्टेंट है। कलंग्स जो थे वो वहां की एक ऐसी कम्युनिटी थी जो एक स्किल्ड वुड कटर्स थे और डचीज ने इनको ऑफर की जॉब भी कि तुम क्यों ना हमारे यहाँ पे वुड कटर्स बन जाओ और स्लीपर्स बनाओ, लेकिन इन्हें रिफ्यूज कर दिया था। They were so trained that in 1755 when the Ma- Mataram kingdom divided of Java divided the 6,000 Kalang families were equally divided between the two kingdoms. बंटवारा हुआ था जावा में, तो कलंग्स इतने ज्यादा वो थे कि इनका भी बंटवारा हुआ कि इस एरिया में आधे और उस एरिया में आधे जाएंगे, क्योंकि इतने वैल्यूएबल, इतने एक्सपीरियंस थे। When the Dutch began to gain control over the forest in 18th century, they tried to make the Kalangs work under them. मैंने बताया ना, इनको ऑफर किया कि तुम हमारे अंडर काम करो। डच साइंटिफिक फॉरेस्ट्री, अब जैसे कि इंडिया में साइंटिफिक फॉरेस्ट्री आई थी, स्ट्रेट रोज में लगाए थे ट्रीज, याद है आप लोगों को, तो ऐसे ही डच में भी आई। The Dutch made forest laws in Java just like British had made in India. They did not allow the villagers to enter the forest. Now wood could only be cut for specified purpose, जैसे कि रिवर बोट्स बनाना या हाउसेस कंस्ट्रक्ट करना। और इन्होंने लालच दिया कि अगर आप हमारे अंडर काम करोगे तो हम आपको वुड देंगे। है ना चालाक, चालाक ब्रो, वेरी चालाक। These Dutches were trying to be चालाक, उनको पता है उनको वुड चाहिए होगी, तो दे ऑफर्ड देम कि हम तुमको वुड देंगे, बस तुम हमारे अंडर काम कर लो।
Villagers were punished for grazing cattle, taking wood from the forest. Salmon's challenge आया, यहाँ पे थे सुरंतको सैमन, ये फोटो बनाई है यहाँ पे लगाई है, of run Randublatung village began questioning state ownership of the forest. इन्होंने कहा स्टेट ने ये नहीं बनाया है, क्या स्टेट ने ये नहीं बनाया है area, the wind, water, earth, wood, and so it could not own it. ये चीज हमें नेचर ने दी है, हमें ये सरकार ने नहीं दी है, स्टेट ने नहीं दी है जो स्टेट इसकी ओनरशिप ले जाएगी। Soon a widespread movement developed by 1907, 3000 families ने इनको इस आइडिया में सपोर्ट भी किया। तो ब्रिटिशर्स के राज में बस्तर के लोगों ने रेबेल किया, यहाँ पे सुरंतको सेमन ने रेबेल किया। वॉर एंड डिफॉरेस्टेशन, अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर आई, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी है, दोनों ने ही इंपैक्ट डाला फॉरेस्ट पे, क्योंकि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में वॉर नीड्स को पूरा करने के लिए चाहिए थे wood. In Java just before the अब देखो क्या हो रहा है, पता है क्या हुआ, मैं तुम्हें एक, एक, एक कहानी बताती हूँ। देखो एक ना राम है, ठीक है, एक राम है, एक मोहन है और एक करीना है, ठीक है, समझ रहे हो? तुम कहोगे क्या हो गया, सुनो तो सही। राम को करीना पसंद है, ठीक है, लेकिन राम जो है ना वो थोड़ा सा वीक है, और मोहन को भी करीना पसंद है, और मोहन जो है ना ये बॉडी बिल्डर है, एकदम बढ़िया बॉडी बिल्डर। तो राम को लगा डर कि मोहन कहीं आए और अपने आप का यू नो अपना पैसा, अपना हैंडसम भी बहुत है, पैसे वाला भी बहुत है, बॉडी वॉडी भी अच्छी है, तो कहीं और करीना को वो ले ना जाए। तो उसने क्या किया, उसने करीना को मार दिया कि करीना को मार दूंगा तो अगर करीना मेरी नहीं हुई तो मोहन की भी नहीं होगी। तो यही हुआ जावा में। जावा में आ रहे थे जापानीज लोग। जापानीज लोगों ने यहाँ पे वैल्यूएबल टिम्बर को जांच लिया था, देख लिया था, और इन्होंने क्या किया, वहीं के लोगों ने सारा का सारा टिम्बर, सारे के सारे फॉरेस्ट खुद ही जला दिए कि ना तो हमारे रहेंगे ये, ना ये तुम्हारे रहेंगे। तो सेम केस हुआ। देखिए, just before the Japanese occupied the region, the Dutch followed a scorched earth policy. तो बेसिकली डच लोग जो वहां पे उस टाइम रूल कर रहे थे जावा पे, उन्होंने क्या किया कि भैया ये हमारा नहीं होगा तो ये तुम्हारा भी नहीं होगा।
तो इन्होंने क्या किया? Burning huge piles of giant teak logs so that they would not fall into Japanese hands. The Japanese forced the forest villagers to cut down forests and use the products for their own war industries. Many villagers used this opportunity to expand cultivation in the forest. लेकिन वहां के लोगों ने इसका पॉजिटिव रोल समझा, इन्होंने क्या किया, कल्टीवेशन करनी शुरू कर दी जैसे जैसे फॉरेस्ट डिसअपियर होते चले जा रहे थे। लेकिन द कह-, कहने की बात यह है कि स्कॉर्च्ड अर्थ पॉलिसी में क्या था, याद रखना है, बहुत ही आसान है कि डचीज ने जावा की लैंड पे जितने भी फॉरेस्ट थे, वैल्यूएबल, अ, टीक लॉग्स थे, वो सब जला दिए थे ताकि जापानीज के हाथ में वो ना लग पाए। Now new development in forestry. Since the 1980s, governments across Asia and Africa realized that scientific forestry and keeping the forest people away from the forest has led to destruction of forest. तो फॉरेस्ट में आ रही थी कमी। The government recognized that in order to protect forest, involvement of the forest people is very essential. बहुत सारे केसेस में across India, Mizoram to Kerala, dense forest have survived only because of the protection given by the villagers. Villagers ने किसी भी, आप forest and wild life chapter पढ़ोगे क्लास 10th में, सेकंड चैप्टर है ज्योग्राफी का, उसमें बताया लोगों ने ना अपने रिचुअल से फॉरेस्ट को बहुत बचाया, चिपको मूवमेंट आया, एटसेट्रा एटसेट्रा, बहुत सारे थे ना। Some villagers uh, have been keeping a watch over their own forest with each household taking in turns instead of leaving it to the forest guard. तो ये लोग अपनी बारियां लगा लगा के उसको क्या कर रहे थे, प्रोटेक्ट कर रहे थे, ना कि गार्ड्स के हाथ में छोड़ के। Now this was your chapter, ये चैप्टर था, ये खत्म हो गया। आपको कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद अब आपके कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं आपसे पूछूंगी, वो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताने हैं। अभी आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखोगे, देखो लाइव चैट में मत लिखना, ये प्रीमियर होगा तो लाइव चैट में मत लिखना प्लीज, इसको, इसको कमेंट्स में लिखना, ये वीडियो खत्म होने के बाद ही यहीं पे है आपके, ताकि मैं देख सकूं, मैं देख नहीं पाती अदरवाइज आप लाइव चैट में लिखते हो तो वो हट जाते हैं, ठीक है। तो होमवर्क क्या है, ये आपके होमवर्क है, कुछ मैंने, अ, 8 क्वेश्चंस दिए हैं, ठीक है। चलिए, मैं जिसका भी आंसर सही होगा उसका कमेंट को मैं पिन कर दूंगी और हार्ट दूंगी कमेंट पे। Tendu leaves are used in making what? Bidis, plates, baskets या umbrellas? Tick the answer, यानी कि write the answer. The railway network expanded rapidly in India, कौन से ईयर में? 1820s, 1830s, 1815s या 1860s? The Imperial Forest Research Institute was set up at, कहां पे सेट किया गया था? इलाहाबाद, दार्जिलिंग, देहरादून या शिमला? The system of scientific forestry stands for system whereby the local farmers were allowed to cultivate temporarily, system of cutting old trees and plant new ones, division of forest into 3 categories या disappearance of forest. तो आपको बताना है इसमें से कौन सा साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के लिए सही है। Next is who were the colonial power in Indonesia. जैसे हमारे देश में ब्रिटिशर्स थे तो इंडोनेशिया में कौन थे? ब्रिटिश, डच, फ्रेंच या पोर्टुगीज। नेक्स्ट आपको बताना है what was the system of blank dong dean system. ये मैंने आपको नहीं बताया लेकिन आपको पता होगा, ये बहुत आसान है, लास्ट में से ही है। क्या था? A system of education, industrialisation, first imposition of rent on land and then exemption या नन ऑफ दी। ये आपका होमवर्क है, बहुत आसान है, बहुत आसान है, बहुत।
बहुत आसान है। अच्छा ट्राई करो, क्या है इसका आंसर बताओ, अभी बताओ। ब्लैंक डोंग डीन सिस्टम क्या है? इसका आंसर हम यहीं कनेक्ट करवा देते हैं। वेरी गुड। देखिए बेटा, ब्लैंक डोंग डीन सिस्टम में क्या हुआ था, डचेस ने क्या किया कि अगर आप हमारे अंडर काम करोगे तो हम आपके रेंट्स को हटा देंगे। मैंने बताया था ना आपको वुड प्रोवाइड कर देंगे, इसे ही कहा गया था ब्लैंक डोंग डीन सिस्टम। तो इसका करेक्ट आंसर है ये, पहले उन्होंने रेंट लगाया और तब उन्होंने एग्जेम्प्ट कर दिया अगर आप हमारे अंडर काम करोगे तो। Now who wrote the book the forest of India in the year 1923? किसने लिखा? David Spur, EP Stebbing, Vernier Elwin या John Middleton? Wooden planks lay across railway tracks to hold these tracks in a position are called. क्या था जो ट्रैक्स को होल्ड करके रखता था? बीम्स, स्लीपर्स, रेल फास्टनर्स या नन ऑफ दीज? आपको अपने आठ के आठ आंसर कमेंट सेक्शन में देने हैं, मैं चेक करूंगी। और एक का आंसर मैंने दे दिया, सेवन नहीं सिक्स का आंसर मैंने दे दिया सी पार्ट, बाकी सारे आंसर्स आपको लिखने हैं कमेंट सेक्शन में। और इसकी पीपीटी आपको मिल जाएगी science and fun की ऐप पे, जो प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पे अवेलेबल है। वहीं पे आपके सारे रिकॉर्डेड सेशंस भी हैं और साथ ही साथ उनकी पीपीटीज भी है। अगले लेक्चर में आपको क्या चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। आई, आई नो आपके एग्जाम शुरू होने वाले हैं, जो भी आपको क्विक रिवीजन के लिए चाहिए चैप्टर मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। मिलते हैं ऐसी ही एक वैल्यूएबल वीडियो के साथ नेक्स्ट सेशन में, तब के, के लिए धन्यवाद।